नमस्कार दोस्तों, Jaiwal point के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं डिसेबल कैटेगरीज़ के बारे में। आप, आप लोगों की कैटेगरीज़ कौन सी है? काफ़ी लोगों के कमेंट्स आते हैं कि सर हमारी कैटेगरीज़ कौन सी है, वन आर्म में दिक्कत है, वन लेग में दिक्कत है, या हाथ में भी और पैरों में दोनों में दिक्कत है, तो हम किस category में आएंगे। ठीक है दोस्तों, डिटेल में चर्चा करेंगे। चैनल पर नहीं है तो चैनल पर को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। काफ़ी फॉर्म अभी निकले हुए हैं दोस्तों, तो उन सभी में काफ़ी लोगों का कमेंट था कि हमारी कैटेगरीज़ कौन सी है। देखिए चार कैटेगरीज होती हैं दोस्तों, जो कि आप कहीं भी किसी भी तरीके से कोई भी फॉर्म अप्लाई करते हो तो गवर्नमेंट जॉब के अंदर या फिर अदर किसी भी जॉब में अगर आप अप्लाई करते हो, पहली category है ओ एच category, और इसी का नाम कहीं कहीं पर आपको एल डी मिलेगा और कहीं आपको ओ सी भी देखने को मिल सकता है बैंकिंग जैसे एग्ज़ाम में। ठीक है, ये एक ही नाम है, एक ही category के, ये अलग-अलग नाम कहीं से आपको दिख सकते हैं। कुछ में आपको ओ एच दिखेगा, कहीं आपको एल डी दिख सकता है, जैसे रेलवे में ही L D locomotor disability, orthopaedic handicap O H में, ठीक है, ऑर्थोपेडिक category, ये सब इस तरीके से आपको दिख सकता है। इस category की अगर हम बात करें तो देखिए सबसे ज़्यादा दिव्यांगजन जो है इसी category के अंदर आते हैं, ओ एच category में। क्यों दोस्तों? क्योंकि जितने भी पोलियो से ग्रसित हैं या फिर कोई भी व्हील चेयर पर जो है वो सभी लोग, यानी कि जिनके पैर में दिक्कत है, जिनके पैर में दिक्कत है, चाहे एक पैर में दिक्कत है, दो पैर में दिक्कत है, वो इस कैटेगरीज में आएंगे। किसमें? ओ एच कैटेगरीज में। दूसरी बात, जिनके हैंड में दिक्कत है दोस्तों, वो भी इसी कैटेगरीज में आएंगे। ठीक है, यानी कि अगर आपके हाथ और पैर दोनों में दिक्कत है तो ऐसा नहीं आप एमडी कैटेगरीज में चले जाओगे। कुछ लोगों का ए, को लगता है कि हमारे हाथ में भी दिक्कत है, पैर में भी दिक्कत है, तो दो मल्टीपल category हो गई हमारी, हमारा एमडी का सर्टिफिकेट बनेगा। और जो कि कई बार वो बिना सर्टिफिकेट देखे अपना एमडी category कर देते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। लास्ट में हम बात करेंगे कि आप लोग अपना सर्टिफिकेट भी कैसे चेक कर सकते हैं कि डॉक्टर ने किस कैटेगरीज का बनाया है, क्या आपकी उसमें प्रॉब्लम उन्होंने शो की है। क्योंकि कई बार आपको ऐसा लगता है, मान लीजिए आपके हाथ में थोड़ी बहुत दिक्कत है, डॉक्टर देखता है और आपके पैर में भी दिक्कत है, आपको लगता है कि उस टाइम पर मेरे हाथ में भी और पैर में भी दोनों में दिक्कत है, ठीक है, तो डॉक्टर ने क्या पता मेरा दोनों का ही सर्टिफिकेट बनाया हो, और सर्टिफिकेट में हो सकता है आपका उसने हैंड में आपकी प्रॉब्लम को इतना नज़रअंदाज कर दिया हो, थोड़ी प्रॉब्लम हो और उसने सिर्फ लेग का ही आपका बनाया हो। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से आप देख सकते हैं अपना सर्टिफिकेट, वो लास्ट में हम चर्चा करेंगे। ये दूसरा जो एसिड अटैक हैं वो सब ओ एच कैटेगरीज में आएंगे। जो आपका बौनापन है, ठीक है दोस्तों, वो भी इसी में आएगा। यानी कि इसमें काफ़ी सारी कैटेगरीज इसी में आती हैं आपकी। जो एसिड अटैक हैं, बौनापन है, या फिर जिनको कुबड़ापन की तरीके की, डबल ए वी जो इस तरीके की और काफ़ी सारी, ठीक है, वो सब इसी में आपके आएंगे दोस्तों। अगला बात करें हम वी आई category.
सबसे ज़्यादा जो कट ऑफ़ जाती है दोस्तों किसी भी एग्ज़ाम की, अगर हम गवर्नमेंट डिपार्टमेंट की बात करें तो वो ओ एच category और वी आई category, कहीं कहीं वी आई category ऊपर चली जाती है, कहीं ओ एच category, यानी कि ये दो category ऐसी हैं जिनकी संख्या काफ़ी ज़्यादा है। तो वी आई category में वो लोग आएँगे जिनको आई में दिक्कत है, ठीक है, जो कि विजुअली handicap हैं, ठीक है दोस्तों, विजुअली इम्पेयर्ड इनको बोल देते हैं। वी आई category के अंदर आएँगे जिनको आई में दिक्कत है, यानी कि जो ब्लाइंड पर्सन है। ये दो कैटेगरीज में आएँगी, लो विजन वाले और आपका ये ब्लाइंड पर्सन वाले, यानी कि जिनको आइज़ में दिक्कत है वो वी आई कैटेगरीज में आएँगे। अगली category है दोस्तों एच एच category. इन तीनों कैटेगरीज को आप ध्यान से आपने समझ लिया होगा। पहली ओ एच category, उसमें सब जितने भी हड्डियों से संबंधित जो प्रॉब्लम है या फिर जो एसिड अटैक, बौनापन, इस तरीके की समस्याएँ हैं, ठीक है, या कोई नसों से संबंधित है तो वो सब ओ एच कैटेगरीज में आएँगे। उसके बाद वी आई कैटेगरीज में आई वाले आएँगे। इसमें आएँगे आपके कौन से, जो कि जिन्हें सुनाई कान से, ईयर वाले, ठीक है दोस्तों, यानी कि जिनको सुनने में प्रॉब्लम है वो सब इसमें आएँगे, जो ठीक है, जिनको कान में दिक्कत है, सुनने वाली प्रॉब्लम जिन सभी को है वो इसी में आएँगे, ठीक है, वो सब इसी कैटेगरीज के अंदर आएँगे, एच एस category. अब लास्ट category जो कि बाद में जोड़ी गई, पहले तीन ही कैटेगरीज थी, लास्ट में फिर एक 2016 के आसपास एक कैटेगरीज नई कैटेगरीज में ऐड की गई, वो कैटेगरीज की गई एम डी category. देखिए दोस्तों, काफ़ी लोगों को लगता होगा एम डी category में कि मेरे एक पैर में दिक्कत है, दो या दूसरे पैर में दिक्कत है, तो मेरे दो डबल दिक्कत है, यानी कि मुझे मल्टीपल दिक्कत है। नहीं, ऐसा नहीं है। इसमें एक्चुअली आपने ओ एच category को समझा, जो मैंने बताया अभी। अगर आपकी ओ एच category है, यानी कि आपको हाथ पैर ओ एच कैटेगरीज में, में दिक्कत है किसी भी तरीके की, आपके दोनों हाथों में दोनों पैरों में इस तरीके की दिक्कत है, प्लस आपके वी आई category की भी दिक्कत है, यानी कि आपको आइज़ में भी दिक्कत है, तो आपका बनेगा एम डी का। अगर आपको आइज़ में दिक्कत है दोस्तों, प्लस आपको सुनने में भी दिक्कत है एच एच category का, तब बनेगा आपका एम डी का। अगर आपको दोस्तों ओ एच में दिक्कत है प्लस आपको सुनने में भी दिक्कत है, तब बनेगा आपका एम डी का, ठीक है दोस्तों। तो इन कंडीशन में आप लोगों का जो है एम डी कैटेगरीज का सर्टिफिकेट बनता है। और ये सब आप साफ साफ अगर आपको देखना है इस तरीके का गूगल पर सर्च भी करके देख सकते हैं, या फिर आप जो सबसे बड़ा एग्ज़ाम होता है यूपीएससी का, उसमें का नोटिफिकेशन आप क्लियरली देखोगे तो उसमें सब कुछ मेंशन हुआ रहता है कि एमडी कैटेगरीज की डेफिनेशन क्या है, एमडी कैटेगरीज में कौन कौन आता है। इस तरीके से एमडी कैटेगरीज में वही लोग आते हैं। और अब काफ़ी लोग जो हैं फॉर्म को कहीं ना कहीं गलत कर देते हैं, गलत भर देते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद हो सकता है कुछ ना कुछ जानकारी आपको मिलेगी। अब बात कर लेते हैं दोस्तों, जो कि मैंने आपको बोला था कि किस तरीके से आप अपना सर्टिफिकेट देख सकते हैं। जैसे आपका एक ऑफलाइन होता है सर्टिफिकेट, ऑफलाइन सर्टिफिकेट होता है दोस्तों आपका, और एक सर्टिफिकेट होता है आपका ऑनलाइन।
ऑफलाइन सर्टिफिकेट, ऑनलाइन सर्टिफिकेट ये क्या है? ये ऑनलाइन सर्टिफिकेट तब बनता है जब आपके पास यूडीआईडी हो जाता है, जिसके बारे में मैंने काफ़ी बार चर्चा की है। एक तरीके का कार्ड है, आप लोगों ने देखा भी होगा, आप लोगों का बन भी रहा होगा, जिन्होंने का नहीं बन रहा वो लोग इसको ज़रूर बनवा लें। ऑफलाइन होता है जब आप डॉक्टर के पास जाते हो, जब आप अपने जो सीएमओ होता है वो आपको एक कागज़ की तरह अपना आपका जो है डिसेबिलिटी देता है, डिसेबिलिटी का सर्टिफिकेट आपको बना करके देता है। उस पर आपकी डॉक्टर की भाषा लिखी होती है, वो आपको शायद समझ ना आए कि किस तरीके की क्या लिखा हुआ है, क्या प्रॉब्लम है, काफ़ी लोगों को उसमें दिक्कत हो सकती है। लेकिन जब आप ऑनलाइन सर्टिफिकेट, आप अपना यूडीआईडी का स्वावलंबन साइट पर जाइएगा, स्वावलंबन साइट पर जाने के बाद आप जो है उसमें आपका यूडीआईडी नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर मांगेगा, जो भी आपने यूडीआईडी बनवाते समय फॉर्म में भरा होगा वो रजिस्ट्रेशन भर करके आप ई डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट, ठीक है, अपना ई डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट यानी कि ऑनलाइन जो आपका डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट है उसको डाउनलोड कर सकते हैं। स्वावलंबन साइट सभी के पास, जो भी मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं वो सभी लोग कहीं ना कहीं स्मार्टफोन ले ही रहे हैं और वो यूट्यूब चला रहे हैं, तो जाहिर सी बात है गूगल भी वो चला ही रहे हैं। गूगल पर आप सर्च करेगा ई स्वावलंबन, तुरंत आपके सामने ई स्वावलंबन खुल जाएगा। ई स्वावलंबन में जा कर के आप से आपका अपना U D I D number मांगेगा या रजिस्ट्रेशन नंबर। अगर आपका यू डी I D बन करके नहीं आया, जो फॉर्म आपने भरा है उसमें रजिस्ट्रेशन नंबर होगा, वो आप देख सकते हैं और उसको देखने के बाद आप अपना ऑनलाइन सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं। ये जो है वो उसमें आप जो है अपने पॉइंट देखिएगा कि किस कैटेगरीज में आपको उसमें साफ साफ इंग्लिश भाषा में लिखा होगा, लेकिन लिखा होगा इंग्लिश में आप समझ जाओगे, डॉक्टरी लैंग्वेज में नहीं लिखा होगा, बिल्कुल आपका इंग्लिश में लिखा होगा। आप उसको किसी को भी पढ़ा सकते हैं या फिर आप खुद भी उसको चेक कर सकते हैं कि आपकी कौन सी डिसेबिलिटी और कौन कौन सी कैटेगरीज आपकी इसमें लिखी हुई है। ठीक है दोस्तों, उससे आप अपने ऑनलाइन डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट से चेक कर सकते हैं, खुद ही चेक कर सकते हैं कि आपका किस तरीके का सर्टिफिकेट बना हुआ है, कितने परसेंट का बना हुआ है। कई बार लोगों को डाउट हो जाता है कि सर ज़्यादा परसेंटेज का बना हुआ है, कम परसेंटेज का बना हुआ है, ज़्यादा का बनना था या ज़्यादा का बना हुआ है, कम का बनना हुआ था। देखिए दोस्तों, ऐसा तो कुछ नहीं है कि आपका कम या ज़्यादा, मिनिमम फोर्टी परसेंट और मैक्सिमम आपका हंड्रेड परसेंट बनते हैं। अगर आपका फोर्टी परसेंट से कम बना हुआ है तो वो भी आपको कहीं ना कहीं गवर्नमेंट जॉब में काम नहीं आएगा, आप अप्लाई नहीं कर सकते। बाकी अदर चीज़ में आपको काम आ सकता है, U D I D card, bus free यात्रा में या फिर और तरीके से पेंशन वगैरह में, कई बार पेंशन में भी नहीं आता तीस परसेंट तो, तो बाकी कुछ योजनाएँ अगर आएंगी तो इस तरीके के काम आ सकता है आपका, अन्यथा वो कोई वैलिड ही नहीं है अगर फोर्टी परसेंट से कम का बनता है तो। Minimum forty percent, maximum hundred percent तक बनवा सकते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है उसमें। ठीक है, ऐसा कोई कहीं पर नहीं लिखा हुआ कि हंड्रेड परसेंट वालों की जॉब नहीं लगती है। ठीक है, काफ़ी लोगों को हंड्रेड परसेंट में डाउट डाउट होता है, हंड्रेड परसेंट में <clears throat> ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, फोर्टी परसेंट से कम का अगर बनता है तो आपको दिक्कत हो सकती है। ठीक है दोस्तों, बाकी इन्फॉर्मेशन इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को देते रहेंगे। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। जो भी आपके कमेंट होंगे उसके माध्यम से हम वीडियो ज़रूर बनाते हैं, जो भी हमें ठीक लगता है, कमेंट अच्छा लगता है कि इस पर जो है नॉलेज आपको देनी चाहिए और कहीं ना कहीं बताना चाहिए। बाकी हम लाइव भी आकर के काफ़ी डाउट सॉल्व करने की पूरी पूरी कोशिश करते हैं। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।